नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी EPS 95 PENSION धारकों की पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर अभी अभी की बहुत ही बड़ी खबर देखने को मिली है। सरकार बढ़ाने जा रही है पेंशन की राशि, आपकी पेंशन में हो सकती है 50% तक बढ़ोतरी। तो न्यूनतम पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर बहुत बड़ी खबर देखने को मिली है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को दिया आदेश। तो क्या सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को आदेश दिया है जिसके अनुसार आपकी पेंशन में क्या बदलाव होंगे, नई पेंशन कितनी मिलेगी, साथ में कौन कौन सी सुविधाएँ देखने को मिलेगी। तो आज के इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि जो ये बड़ा अपडेट बताया जा रहा है कि आपकी पेंशन में बदलाव होगा, तो क्या बदलाव होंगे, किन किन पेंशन धारकों को इस नए बदलाव का फायदा मिलेगा। अगर आप एक EPS के पेंशन धारक हैं तो आपके लिए पेंशन की राशि बढ़ोतरी को लेकर बहुत बड़ी खबर देखने को मिली है। आपका जल्द पैंसठ लाख पेंशन का क्या इंतजार खत्म होने वाला है, उसके बारे में बात करेंगे। जो पेंशन पर NAC की टीम का एक नया नोटिस भी जारी हुआ है। इस नोटिस के अनुसार पेंशन धारकों को क्या तोहफे मिलेंगे और उन्हें कौन कौन सी अन्य सुविधाओं का साथ में फायदा मिलेगा। तो अगर आप एक EPS 95 PENSION धारक है तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए जानते हैं आगे की जानकारी को विस्तार से। तो आपकी पेंशन अब कितनी मिलेगी आपको? एक हजार रुपए की जगह जो पेंशन मिलती है वो क्या एक हजार रुपए की जगह साढ़े सात हजार रुपए की पेंशन मिलेगी या फिर आठ हजार पांच सौ रुपए या फिर नौ हजार रुपए? तो आखिर पेंशन आपको कितनी मिलेगी, इसको लेकर सरकार का क्या फैसला होने वाला है, सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को क्या आदेश दिया है, उसके बारे में बात करेंगे। तो आप अगर पेंशन धारक है EPS के तो इस वीडियो को कृपया करके ध्यान से देखते रहिएगा। EPS 95 PENSION को लेकर ये बहुत ही बड़ी खबर देखने को मिली है सीबीटी की बैठक से आप सभी की पेंशन को लेकर। तो क्या आपकी पेंशन अब एक हजार रुपए की जगह कितनी लागू होगी, उसको लेकर केंद्र सरकार को क्या सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया। केंद्र सरकार का भी बहुत बड़ा फैसला आपकी पेंशन को लेकर बताया जा रहा है कि आपकी पेंशन में क्या अब बदलाव होंगे। साथ ही पेंशन की राशि बढ़ाने को लेकर मोहर भी लग चुकी है केंद्र सरकार की, ऐसी भी जानकारी मिली है। तो उसके बारे में क्या सच्चाई होने वाली है। तो EPS 95 PENSION को लेकर कल शाम पांच बजे की सीबीटी की मीटिंग में लिया गया बहुत बड़ा फैसला, पेंशन में होगी बढ़ोतरी जल्द। तो आपकी EPS PENSION है उसको लेकर बहुत बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके अनुसार आप सभी की पेंशन की राशि में इजाफा होने वाला, पेंशन में राशि है जो मिलती है उसमें बढ़ोतरी होने वाली है। तो नई पेंशन अब कितनी होगी, जो एक हजार रुपए की जो पेंशन मिलती है उस जगह कितनी मोहर पेंशन को लेकर लगी है, एक हजार रुपए की जगह सात हजार पांच सौ रुपए, आठ हजार पांच सौ रुपए या फिर नौ हजार रुपए, उसके बारे में जानेंगे। उसको लेकर कमांडर अशोक राउत का भी बहुत बड़ा फैसला बताया जा रहा है। तो एक हजार रुपए की जो पेंशन की राशि मिलती थी जिससे कि बढ़ा करके नौ हजार रुपए करने को लेकर पेंशन धारकों ने मांग की है। तो ये कल शाम पांच बजे की सीबीटी की मीटिंग से अभी अभी की बहुत बड़ी अपडेट देखने को मिली है। और वैसे में मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट मिली है कि कल शाम पांच बजे सीबीटी की मीटिंग में यह फैसला लिया। यह अभी अभी की बहुत बड़ी अपडेट आ रही है सभी पेंशन धारक उनके लिए। कमांडर अशोक राउत ने कहा कि मैं इस फैसले को लेकर बहुत ही खुश हूँ और पेंशन धारक जो पेंशन की राशि बढ़ाने को लेकर काफी लंबे समय से पेंशन की राशि बढ़ाने को लेकर भी मांग कर रहे थे, तो सभी के हक में फैसला होने वाला है। इस फैसले को लेकर मैं बहुत ही खुश हूँ। सरकार से हम लगातार यही गुजारिश कर कल शाम पांच बजे सरकार ने यह फैसला लेकर के लाखों पेंशन धारकों की उम्मीदों को एक बार फिर से बढ़ा दिया है। तो क्या अब आपको सभी को पेंशन एक हजार रुपए की जगह नौ हजार रुपए मिलेगी, आठ हजार पांच सौ रुपए या फिर नौ हजार रुपए? तो सभी पेंशनर्स के खातों में पेंशन आने को लेकर भी जानकारी बताई जा रही है। तो पेंशन पर इस तरह की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जानकारी मिली है कि पेंशन पर यह बड़ा जो बयान बताया जा रहा है पेंशन को लेकर, जिसमें कि न्यूनतम पेंशन की राशि को एक हजार रुपए से बढ़ाकर के नौ हजार रुपए किया गया, ऐसी भी जानकारी बताई जा रही है। सीबीटी की मीटिंग में बहुत बड़ा फैसला केंद्र सरकार ने लिया और आदेश जारी करके इस फैसले पर मोहर लगा दी, ऐसी जानकारी मिली है। तो सभी पेंशन धारकों के तो हक में ही फैसला होने वाला है, लेकिन इस फैसले की सच्चाई क्या होने वाली है? क्या फाइनली अब आपको पेंशन नौ हजार रुपये मिलेगी आठ हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये। अगर बात करें NAC की टीम के द्वारा पेंशन को लेकर मांगी जा रही है, यह जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली है कि पेंशन को लेकर मोहर लग चुकी है, लेकिन ऐसा कोई भी फैसला भी आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है और ऐसा कोई आधिकारिक फैसला भी आपकी पेंशन को लेकर नहीं हुआ है कि आपकी पेंशन सीधा ही एक हज़ार रुपये से बढ़कर के सीधा ही नौ हज़ार रुपये होगा या फिर आपको साथ में मेडिकल की सुविधा मिलेगी, हायर पेंशन मिलेगी। तो इस तरह की जानकारी जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताई जा रही है, फ़िलहाल ऐसा कोई केंद्र सरकार ने पेंशन को लेकर फैसला जारी नहीं किया, नहीं सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा फ़िलहाल आदेश केंद्र सरकार को दिया है जिसके अनुसार पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ेगी। तो EPS पेंशन को लेकर यह बहुत बड़ी अपडेट देखने को मिली है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, लेकिन पेंशन धारकों का अभी पेंशन जुड़ा मामला लंबित है। पेंशन को लेकर अगली बहुत बड़ी खबर बताई जा रही है, जिसमें कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यह भी अपडेट मिली है। इसमें आपकी पेंशन की राशि को लेकर इस तरह की जानकारी मिली है कि कर्मचारी को जो पेंशन मिलती है वर्तमान में एक हज़ार रुपए की, उस जगह आठ हज़ार पाँच सौ रुपए की पेंशन हो सकती है, उसे इनकी बढ़ोतरी होने वाली ऐसी भी जानकारी बताई जा रही है। तो कैसे आपको आठ हज़ार पाँच सौ रुपए की पेंशन मिलेगी, इस अपडेट की पूरी क्या सच्चाई होने वाली है और पेंशन को लेकर क्या फॉर्मूला इसका रहने वाला है, आइए जानते हैं इस लेटेस्ट अपडेट को। तो जिसके जो निजी क्षेत्र में काम करने वाले लाखों कर्मचारी है, उनके लिए एक बार बहुत बड़ी खुशखबरी बताई जा रही है। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से उनकी पेंशन में कम से कम आठ हज़ार पाँच सौ रुपए तक की बढ़ोतरी हो सकती है। तो कैसे ये बढ़ोतरी होगी और नया वेतन लिमिट को लेकर भी अपडेट मिला है कि नया वेतन लिमिट है जो लागू किया जा सकता है, जो पंद्रह हज़ार रुपए का वेतन लिमिट खत्म करने के बाद अब नए वेतन लिमिट को लेकर कर्मचारियों की मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है कि नया वेतन लिमिट कितना लागू करेगी सरकार। तो वैसे में जो पेंशन धारक मांग करे कि उनका नया वेतन लिमिट जो कि पंद्रह हज़ार रुपए है, जिसे कि बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपए किया जाए, जिसके अनुसार पेंशन धारकों की पेंशन की गणना की जाए, साथ में बीस हज़ार रुपए के मूल वेतन को लेकर भी जानकारी मिल रही है। तो यानी कि आप सभी की पेंशन को लेकर इस तरह की जानकारी बताई जा रही है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने जो प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले लाखों कर्मचारी है, उनके मूल वेतन पर जो पंद्रह हज़ार रुपये का जो इनकी कैप लगा रखा है, तो वो कैप खत्म होने के बाद अब नया इनकी वेतन लिमिट कितना लागू किया जाएगा, जिसको लेकर गणना की जाती है वर्तमान में पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से। तो इस मूल वेतन को खत्म करने के बाद नया मूल वेतन को लेकर जानकारी मिल रही है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये कैप हटा दिया जाएगा और पेंशन की गणना पंद्रह हज़ार रुपये के बजाय बीस हज़ार पर होगी। तो फिर आपको पेंशन कितनी मिलेगी? तो अगर ऐसा होता है तो कर्मचारी की मासिक न्यूनतम पेंशन जो मिलती है उसमें भी बढ़ोतरी होगी और पेंशन उनको कम से कम आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक की राशि मिल सकती है। तो पंद्रह हज़ार रुपये का जो कैप है उसको हटाने के बाद ये फैसला होने वाला है, यानी कि वेतन सीमा खत्म होगी तो बढ़ेगी आपकी पेंशन। हालाँकि इस मामले को लेकर कोर्ट में सुनवाई भी चल रही है। अगर सुप्रीम कोर्ट वेतन की सीमा को पूरी तरह से खत्म करता है तो पीएफ का कैलकुलेशन है वो भी उच्चतम ब्रैकेट पर भी किया जा सकता है, यानी कि मूल वेतन पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक होगा तो पीएफ का पैसा भी उच्च स्तर पर कटेगा और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से कर्मचारियों की पेंशन की राशि में कई गुना की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो फ़िलहाल यह मामला लंबित है। आपका वेतन लिमिट को लेकर जो EPFO ने पहले यानी कि एक आधिकारिक यानी कि जानकारी इस तरह की मिली थी कि EPFO के द्वारा मूल वेतन की राशि है जिससे कि पंद्रह हज़ार रुपए की जिसे बढ़ाने को लेकर तैयारी की जा रही है, लेकिन ये फिक्स कंफर्म नहीं किया गया है कि नया वेतन लिमिट लागू कितना किया जाएगा, बीस हज़ार रुपए का वेतन लागू किया जाएगा या फिर इक्कीस हज़ार रुपए का। इसको लेकर यानी कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट बताई जा रही है और पेंशन धारकों की मांग यही की जा रही है कि वेतन लिमिट को इक्कीस हज़ार रुपये लागू किया जाए, जिसके अनुसार पेंशन धारकों की पेंशन की गणना की जाए। अगर आपका मूल वेतन है जो कि बढ़कर के इक्कीस हज़ार रुपये लागू होता है तो उसके हिसाब से आपका पीएफ का कितना योगदान होगा, तो आइए उस योगदान को भी जानते हैं जिसके अनुसार आपकी पेंशन की राशि में कितना इजाफा होगा।
अगर आपका पीएफ का योगदान है जो देखा जाए तो अगर मूल वेतन आपका बेसिक लिमिट है सैलरी का इक्कीस हज़ार रुपये हो जाता है तो उसके हिसाब से कर्मचारी का पीएफ में योगदान कितना होगा, जो वर्तमान में होता है पंद्रह हज़ार रुपये की लिमिट से अठारह सौ रुपये, वही बढ़ करके अगर इक्कीस हज़ार रुपये का नया वेतन लिमिट लागू हो जाता है तो दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये हो जाएगा, जो कि अभी अठारह सौ रुपये। वही बात करें नियोक्ता भी इतना ही योगदान करेगा, जिसमें कि सत्रह सौ उनचास रुपये पेंशन खाते में जाएंगे और शेष की राशि सात सौ इकहत्तर रुपये पीएफ खाते में जमा होगी। तो इस तरह यानी कि अगर आपका वेतन लिमिट बढ़ता है तो आपकी पेंशन की राशि में कई गुना का इजाफा देखने को मिलेगा। जो पेंशन धारक है इसी को लेकर काफी लंबे समय से सरकार से इंतजार कर रहे हैं कि सरकार मिनिमम पेंशन की राशि में इजाफा करे। पेंशन धारकों का इससे सैलरी लिमिट बढ़ाने को लेकर विचार फिर से यानी कि शुरू हो चुका है। इस मामले से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि सभी विकल्पों का हम मूल्यांकन कर रहे हैं और नई सरकार के द्वारा इसके संबंध में निर्णय भी लिया जा सकता है। तो ऐसा करना सार्वभौमिक सामाजिक सुरक्षा प्राप्त करने की दिशा में एक मजबूत कदम भी होगा। अधिकारी के अनुसार वेतन सीमा बढ़ाने से सरकार और निजी क्षेत्र दोनों पर भारी वित्तीय प्रभाव पड़ेगा, लेकिन लाखों श्रमिक है उसको इसका फायदा होगा, क्योंकि अभी जो पंद्रह हजार रुपये का मूल वेतन है उसके हिसाब से जो ही कर्मचारी इसमें पेंशन का लाभ उठा पाते हैं, जो कि मूल वेतन जिसका पंद्रह हजार रुपये तक है या फिर इससे कम है। तो वैसे में जिनका भी अभी पंद्रह हजार से मूल वेतन अधिक होगा तो वो भी इसका लाभ उठा पाएगा, वो कर्मचारी भी इसका लाभ ले पाएगा। तो वैसे में इस तरह की आज आपके लिए अपडेट मीडिया रिपोर्ट के अनुसार होने वाली। अधिकारी कोई भी सुप्रीम कोर्ट से, EPFO से और केंद्र सरकार से ऐसा कोई भी फैसला पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर जारी नहीं हुआ है। प्रस्ताव ये पेंशन से जुड़ा अभी लंबित है। तो इस तरह की आज आपके लिए जानकारी होने वाली। इस तरह की नई रोजाना ताजा अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा।